दोस्तों आज हम कवर करेंगे मॉडर्न हिस्ट्री का most important topic governor, governor general और वायसराय। ये पद क्यों बनाए गए, इनकी क्या जरूरत थी और इनमें क्या अंतर है। मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है। अगर आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है तो मॉडर्न हिस्ट्री को समझने में आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। तो स्वागत आप सभी का GK mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन, बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे? Option A Robert Clive. देखिए रॉबर्ट क्लाइव को सत्रह सौ सत्तावन में बंगाल के पहले गवर्नर रूप में चुना गया। चुना गया ठीक है, लेकिन भाई क्यों चुना गया उसके लिए दोस्तों थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई और इसकी परमिशन किसने दी थी? जहांगीर ने दी थी। मुगल शासक जहांगीर ने अंग्रेजों को परमिशन दी और अंग्रेजों ने सोलह सौ ईस्वी में व्यापार करना शुरू किया। अब व्यापार के साथ साथ अंग्रेज धीरे धीरे क्षेत्रीय शासकों को युद्ध में पराजित करने लगे, उनसे युद्ध करने लगे और उनके क्षेत्र को हड़पने लगे। और इसी क्रम में सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध लड़ा गया ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य। ईस्ट इंडिया कंपनी की कमान संभाल रहे थे रॉबर्ट क्लाइव और क्लाइव ने इस युद्ध को जीत भी लिया। फिर उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने बक्सर का युद्ध जीता, मैसूर का युद्ध जीता, मराठों की लड़ाई जीती। ये करते करते वो व्यापारी से बन गए शासक। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि किस तरह से गवर्नर आए, गवर्नर का पद आया। अब ये तो बात की थी हमने कि भाई बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे, अब बंगाल के अंतिम गवर्नर कौन थे? Option C Warren Hastings. देखिए एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे, अंतिम गवर्नर कौन थे, भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे, अंतिम कौन थे। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों, एक बार अच्छे से देख लीजिए, आपको इजीली समझ आ जाएगा। देखिए अभी तक हमने पढ़ा कि भाई बंगाल के गवर्नर कौन थे, सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ तिहत्तर तक बंगाल में गवर्नर का पद था भाई। उसके बाद सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट आया और बंगाल में गवर्नर की जगह गवर्नर जनरल का पद बना दिया गया। मोस्ट इंपोर्टेंट दोस्तों, सत्रह सौ तैंतीस में रेगुलेटिंग एक्ट आया और बंगाल में गवर्नर की जगह गवर्नर जनरल का पद बना दिया गया। अब ये रेगुलेटिंग एक्ट क्या था इसे भी समझ लेते हैं। देखिए इस एक्ट के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियंत्रित किया गया, यानी कि उनको लगाम लगाई गई। नंबर दो, राजनीतिक कार्यों को मान्यता दी गई। नंबर तीन, संसदीय प्रणाली को स्थापित किया गया। एक बात और नोट कर लीजिए, इस एक्ट के तहत ही कलकत्ता में सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। कब? सत्रह सौ चौहत्तर में। सत्रह सौ तिहत्तर में यह एक्ट आया, सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है। अब अगर कोई पूछ ले कि भाई सत्रह सौ चौहत्तर में जिस सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी उसके पहले न्यायाधीश कौन थे, तो ये थी एलिजा इम्पे। ये महिला थी एलिजा इम्पे। अब क्वेश्चन बनता है कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल सत्रह सौ चौहत्तर में कौन नियुक्त किए गए?
Option C Warren Hastings. अब ये वारेन हेस्टिंग्स वही है जो बंगाल के अंतिम गवर्नर थे। इन्हें बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त कर दिया गया सत्रह सौ चौहत्तर में। अब क्वेश्चन बनता है कि भाई बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, यानी कि अब ये गवर्नर जनरल का पद भी समाप्त होने वाला है, तो बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? Option B William Bentinck. Bengal के अंतिम गवर्नर जनरल थे विलियम बेंटिक, वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखिए यहां ध्यान दीजिए, सत्रह सौ चौहत्तर से अठारह सौ तैंतीस तक बंगाल में गवर्नर जनरल का पद था। अठारह सौ तैंतीस में चार्टर एक्ट आया, फिर बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल कहलाने लगा, यानी कि बंगाल के गवर्नर जनरल का पद समाप्त करके उसे बना दिया गया भारत का गवर्नर जनरल। अब ये अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट क्या था? तो देखिए जैसा कि आपको पता है कि भाई भारत पर अंग्रेजों का प्रभुत्व स्थापित हो गया था। अब इस प्रभुत्व को स्थायित्व प्रदान करने के लिए, बनाए रखने के लिए अठारह सौ तैंतीस का चार्टर अधिनियम पारित किया गया। इसके तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को संपूर्ण भारत का गवर्नर जनरल घोषित किया गया और भारत के प्रदेशों का निरीक्षण और नियंत्रण भारत के गवर्नर जनरल को दे दिया गया। साथ ही इस अधिनियम द्वारा यह भी स्पष्ट कर दिया गया कि कंपनी के प्रदेश में रहने वाले किसी भी भारतीय को केवल धर्म, वंश, रंग या जन्म स्थान आदि के आधार पर कंपनी में किसी पद से वंचित नहीं किया जाएगा। अगर वो उस पद के योग्य है तो उसे वो पद दिया जाएगा। अब क्वेश्चन बनता है कि भाई भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? Option D William Bentinck. मेरे भाई जो बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल थे ना, लॉर्ड विलियम बेंटिक, वही भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बनेंगे। नेक्स्ट, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? Option A Lord Canning. देखिए भारत के पहले गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिक और अंतिम थे लॉर्ड कैनिंग। अब इसके बाद गवर्नर जनरल का पद भी समाप्त कर दिया गया, क्यों, आगे जानेंगे। अब देखिए अठारह सौ तैंतीस से अठारह सौ अट्ठावन तक भारत के गवर्नर जनरल का पद बना रहा। फिर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, मंगल पांडे जी ने तहलका मचाया, अंग्रेज डर गए, बुरी तरह से घबरा गए। फिर उन्होंने अठारह सौ अट्ठावन में वायसराय का पद बना दिया। अब ये वायसराय का क्या मतलब होता है? राजा का प्रतिनिधि। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ने अंग्रेजों की नींव हिला दी थी। फिर क्या था, ब्रिटिश क्राउन ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारतीय सत्ता अपने अधीन ले ली, यानी कि भारतीय सत्ता चली गई ब्रिटिश क्राउन के अधीन। फिर उन्होंने भारत के गवर्नर जनरल का पद समाप्त कर वायसराय का पद बना दिया। और वायसराय का मतलब आपको पता ही है, राजा के प्रतिनिधि। अब क्वेश्चन बनता है अठारह सौ सत्तावन में भारत के प्रथम वायसराय कौन नियुक्त किए गए?
Option C Lord Canning. मेरे भाई वो ही नियुक्त किए गए जो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। कौन थे? Lord Canning. उन्हें भारत का प्रथम वायसराय बना दिया गया। नेक्स्ट, अब भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? Option B Mountbatten. देखिए भारत के अंतिम वायसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन। अब देखिए भारत में वायसराय का पद अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ छियालीस तक चला। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद हो गया। फिर वायसराय का पद समाप्त कर गवर्नर जनरल का पद बनाया गया। दोस्तों ये सीरीज आपको याद करनी ही पड़ेगी। देखिए सबसे पहले तो बंगाल के गवर्नर आए, फिर बंगाल के गवर्नर जनरल, फिर भारत के गवर्नर जनरल, फिर भारत के वायसराय, फिर भारत के गवर्नर जनरल। अब कौन आया कौन गया, ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन फिर से गवर्नर जनरल की जरूरत क्या पड़ी? तो भाई उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद हो गया और जो वायसराय का पद था वो राजा का प्रतिनिधि था, था ना। अब भारत आजाद होने के बाद राजा के प्रतिनिधि की जरूरत नहीं थी ना, तो वायसराय के पद को हटाना पड़ा और फिर से गवर्नर जनरल का पद बनाया गया। तो क्वेश्चन बनता है उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन नियुक्त किया गया? Option A Lord Mountbatten. जो भारत का अंतिम वायसराय था वो ही स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त कर दिया। ये नियुक्त तो कर दिया, लेकिन भाई उरे लठ बाज गए। भाई भारतीयों को बर्दाश्त नहीं हुआ कि भाई भारत स्वतंत्र हुआ है इतने सालों में और फिर भी तुमने अंग्रेजी गवर्नर जनरल बना दिया, और भारतीय जनता भड़क गई कि भाई इसे हटाओ हटाओ हटाओ। उन्नीस सौ सैंतालीस में तो यह बनाया था, उन्नीस सौ अड़तालीस में लॉर्ड माउंटबेटन को हटा दिया गया। अब क्वेश्चन फिर से बनता है कि स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? Option A C Rajagopalachari. Mountbatten को हटाने के बाद उन्नीस सौ अड़तालीस में सी राजगोपालाचारी को स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। एक बात और बताऊं भाई, किसी तो बताओगे तो नहीं ना, ये सब घटनाएं हो रही है, गवर्नर आ रहे हैं जा रहे हैं, वायसराय आ रहे हैं जा रहे हैं, दूसरी साइड भारत का संविधान भी बन रहा है। अब यहीं से एक क्वेश्चन और बन जाता है कि स्वतंत्र भारत का अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? Option B C Rajagopalachari. भाई पहले भी यही थे और अंतिम भी यही थे। फिर क्या हुआ आपको बताया ना, भारत का संविधान बन रहा था और छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को पारित कर दिया गया। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान को लागू कर दिया गया और हमारे संविधान में गवर्नर जनरल का पद नहीं था, उसकी जगह बनाया गया राष्ट्रपति जी का पद और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने हमारे देश के पहले राष्ट्रपति।
तो दोस्तों एक बार फिर से इन सभी का क्रम देख लेते हैं। उससे पहले आपको बता दें दोस्तों, इस प्रकार की हम बहुत सी वीडियो बना चुके हैं, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दिया, वहां से आप वो देख सकते हैं। तो सबसे पहले पद बना बंगाल के गवर्नर का, सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ तिहत्तर तक चला। फिर बंगाल के गवर्नर जनरल का पद बना, सत्रह सौ चौहत्तर से अठारह सौ तैंतीस तक चला। फिर भारत का गवर्नर जनरल आ गया अठारह सौ तैंतीस से अठारह सौ अट्ठावन तक। फिर भारत का वायसराय बनाया गया अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। और फिर लास्ट में स्वतंत्र भारत का गवर्नर जनरल का पद बनाया गया उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ पचास। फिर आपको पता ही है हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया था और राष्ट्रपति जी के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने शपथ ग्रहण कर ली थी। और अब मिलता आपको एक प्यारा सा क्वेश्चन। दोस्तों अब हम चैप्टर लेकर आएंगे, किस गवर्नर जनरल ने, किस गवर्नर ने क्या कार्य किए, किस चीजों के लिए वो प्रसिद्ध थे, कौन से एक्ट लेकर आए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उनको हम ट्रिक से भी लेकर आएंगे और डिटेल से भी लेकर आएंगे। तो भाई ये क्वेश्चन होगा थारे लिए चैलेंज। गगनयान मिशन पर भारत व अन्य किसने मिलकर काम करने पर समझौता किया है? बिल्कुल छोटा सा प्यारा सा सवाल है भाई, इसका जवाब कमेंट्स बॉक्स में दियो। वीडियो बढ़िया लगी तो लाइक कर दियो और दिल में कोई बात हो तो कमेंट्स में बता दियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।